दोस्तो हमारे आधरकार में फोटो का क्या हाल है आई होब आप सभी को पता होगा आज की इस वडियो में हम देखेंगे अपने आधरकार में ओल्ड जो फोटो है कैसे चेंज कर सकते हैं और न्यू फोटो एड कर सकते हैं दोस्तो आधरकार में फोटो चेंज करने के लिए सबसे पहले आपको इस वेपसेट के उपर आना है इसका जो लिंक है इस वडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा इस वेपसेट के उपर आने के बाद सिंपली नीचे की तरफ सीटी और लोकेशन आपको सिलेक्ट कर लेना है आपका जो भी नियर भाई सीटी एंड जो भी लोकेशन है आप सिलेक्ट कर लेंगे तो चलिए हैं पर मैं सिलेक्ट कर लेता हूँ सिलेक्ट करने के बाद सिंपली क पर एक OTP आएगा और यहाँ पर OTP नंबर डाल के सिंप्ली करेंगे verify OTP, verify OTP करने के बाद आपके सामने ऐसा कुछ interface आजाएगा, यहाँ पर टोटल चार स्टेफ है, appointment details, personal details, time slot details और appointment details review, तो यहाँ पर first वाला जो option है, appointment details में resident type, resident और NRI, non resident of India, अगर आप इंडिया से है तो यहाँ पर resident select करेंगे, अगर आप NRI है तो यहाँ पर NRI select कर लेंगे, इसके बाद आपका आधर नंबर डाल देना है, name on आधर, आधर कार पर जो भी नाम है डाल देना है, application verification type यहाँ पर document select कर लेंगे, आपका जो भी state है आप select कर лेंगे, state select करने के भाद simply आपको ct select कर लेना है, ct select करने के बाद आधर, से बाग हंद्र tutte कर लेना है, select करने के बाद simply click करेंगे next के उपर next करने के बाद आपके समने ऐसरै कुछ इंटरफेस आ जाएगा, यहाँ पर सिंप्ली आप सिलेट कर लेंगे Biometric Photo Iris and Fingerprint, यहाँ पर आप देख सकते हैं Applicable fee 100 रुपीज लगेगा, Photo and Iris and Fingerprint अपडेट करने के लिए सिंप्ली करेंगे Next, नेक्स्ट करने के बाद आपके सामने Date and Time का Option आ जाएगा, यहाँ पर Red मतलब अवेलेबल नहीं है White मतलब Slot अवेलेबल है, यहाँ पर आपके According Date and Time आप सिलेट कर लेंगे सिलेट करने के बाद सिंप्ली नीचे के तरफ जाना है और करना है Next Next करने के बाद आपके सामने Application Review आ जाएगा, यहाँ पर सब कुछ सही से एक बाद चेक कर लेंगे Time Slot and Application Date and आधार सेबा केंदर यहाँ पर चेक करने के बाद सिंप्ली करेंगे Submit, देन करेंगे OK OK करने के बाद कुछ भी आप Edit नहीं कर सकते हैं, इसके बाद करेंगे फिर से OK और यहाँ पर आप देख सकते हैं Total जो Fees 100 रूपीज आपको Payment कर देना है, Payment करने के लिए Select Payment Mode Online Select करेंगे इसके बाद Payment Gateway Pay You and करेंगे Mac Payment यहाँ पर Debit Card, Credit Card, Net Banking, UPI, काफि सरे Payment Method मिल जाता है यहाँ पर No Service Charge, मतलब कोई भी Extra Service Charge आपको नहीं देना बड़ेगा यहाँ पर सिंप्ली कर देंगे Make Payment, Make Payment करने के बाद जैसे यहाँ पर Payment सक्सेस्फुल हो जाता है आपका Appointment सक्सेस्फुली Book हो जाएगा उसी डेट एंड टाइम पर जाके आपको Like फोटो लिया जाएगा आधार सेवकेंदर में और विदिन 24 आवर्स आपका जब फोटो है अपडेट हो जाएगा तो आपको बता दिया किस तरीके से आप आधार कार में फोटो चेंज कर सकते हैं इसके लिए ओनलाइन आपको Appointment Book करना पड़ता है आई होब इस वीडियो आपको काफी पसंद आए होगा पसंद आए तो Like कीजिए Share कीजिए अगर इस चैनल पर पहली बढ़ाए तो प्रीज सब्सक्राइब करके बेल आपको ज़र पिस कर लीजिए मिलता हम से नेक्ष्ट वीडियो में तब तक के लिए जय हिंद बंदे मातरम